Hello friends, welcome to my channel Nishi evergreen topics. तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दूध से पाएँ अपने चेहरे को निखरता हुआ। दूध से आप अपने स्किन को ग्लोइंग बना सकते हैं, चमकता हुआ चेहरा पा सकते हैं दूध का प्रयोग करने से अपने चेहरे पर, अपनी त्वचा पर। तो आपकी इन परेशानियों का हल निकाल कर लाई हूँ। काफ़ी रिसर्च के बाद ये पता किया है कि दूध से भी आप अपनी त्वचा को सुंदर बना सकते हैं। जब चेहरे पर फोड़े फुंसियाँ हो जाती हैं और उनको सही होने के बाद दाग छोड़ जाती हैं, चेहरा बहुत ही भद्दा लगने लगता है। बहुत ही हम लोगों को शर्म सी आने लगती है बाहर निकलने में कि हमारा चेहरा दागदार हो गया है। इनसे निजात पाने के लिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ टिप्स जो आप उन्हें यूज़ कर कर अपने चेहरे को पहले की तरह सुंदर और दमकता हुआ बना सकते हैं। कश्मीर की लड़कियों की तरह आपका चेहरा दमकने लगेगा अगर आपने इन टिप्स को फॉलो करके काफ़ी समय तक इनको प्रयोग करते रहे तो। मैं ये नहीं कहती कि आपको एकदम ही इनसे फ़ायदा मिल जाएगा, लेकिन ये पक्का कह सकती हूँ, आप अगर इनको रेगुलरली यूज़ करोगे तो आपको अवश्य ही इनसे फ़ायदा मिलेगा। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए मैं बात करती हूँ आपको क्या करना चाहिए। आप दूध को गुलाब जल में मिलाकर अपने चेहरे पर लगाइए। आपको क्या देखने में मिलेगा कुछ ही दिनों में कि चेहरे के जो दाग धब्बे थे वो ख़त्म होने लगे हैं धीरे धीरे और चेहरे की जो रंगत है वो भी निखरती हुई नज़र आ रही है। लेकिन ये आपको काफ़ी समय तक प्रयोग करते रहना है। अगली टिप्स है हमारी, दूध में थोड़ा सा नमक मिलाकर अपने चेहरे पर सुबह शाम लगाने से आपके जो चेहरे पर मुहासे हो गए हैं, फोड़े फुंसियाँ हो गई हैं, वो सही हो जाएँगी। अगली है बादाम। बादाम और बेसन और गाजर का रस दूध में मिलाकर उबटन की तरह लगाने से त्वचा में चमकतापन आएगा और रंगत भी निखरेगी। दूध को पूरे शरीर पर लगाकर रगड़ने से त्वचा में चमक आती है। अगली है नाखूनों को सुंदर बनाने के लिए कुछ देर दूध में भिगो कर रखें। बर्तन साफ करने से हाथ खुरदुरे हो जाते हैं। इन पर दूध से नींबू का रस मिलाकर लगाने से आपके हाथ सुंदर बनेंगे।
अगली है होठों का कालापन दूर करने के लिए दूध को होठों पर प्रतिदिन लगाएँ। आपको लगेगा कि आपके होठ धीरे धीरे गुलाबी और रेड होते जा रहे हैं। आपको ये रेगुलरली करते रहना है। अगली टिप्स है हमारी आधा चम्मच काला तिल और आधा चम्मच सरसों का बारीक, सरसों को बारीक पीसकर दूध में मिलाकर मुहासों पर निरंतर लगाने से फ़ायदा होता है। अगली टिप्स है हमारी चिरौंजी को दूध के साथ पीसकर लगाने से भी त्वचा में निखार आता है और त्वचा की जो रंगत है वो धीरे धीरे बढ़ने लगती है। तो दोस्तों ये थी हमारी सारी टिप्स जो आपकी चेहरे को एक ग्लोइंग त्वचा देगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए ताकि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाकर भेज सकूँ और आप उनका फ़ायदा उठा सकें। तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।